Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग chapter number four hospital and clinical pharmacy का लेक्चर नंबर थर्ड, और ये इस चैप्टर का लास्ट लेक्चर होने वाला है, ठीक है ना। Narcotics, distribution of storage of narcotic and psychotropics. कि आखिरकार एक हॉस्पिटल में या एक फार्मेसी के द्वारा जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है और स्टोरेज होता है narcotics, सबको पता है narcotics, पढ़ रहे होगे लॉ एंड एथिक्स, उसके अंदर narcotics स्टार्टिंग में ही चैप्टर है, ठीक है ना। Narcotics के बारे में जिक्र है, Psychotropics के बारे में जिक्र है, तो पता होगा narcotics और Psychotropics क्या होता है। तब भी हमने स्टार्टिंग में थोड़ा सा इंट्रो ले लिया है, तो स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर को। तो क्या बोल रहा है ये, स्टार्टिंग में बात करें narcotics आखिर है क्या चीजें। The term narcotics is derived from the Greek, है ना, एक ग्रीक वर्ड है नार्कोटिकॉस, यहां से ये टर्म को लिया गया है, जिसका मतलब होता है which means a state of lethargy and sluggishness. Lethargy and sluggishness मतलब आप जैसे नशा कर लेते हैं जब, या आप कोई ऐसी दवा खाते हैं जो नशीली होती है, तो आप ऐसे सुस्त से पड़ जाते हैं, ढीले से, कोई काम नहीं करना, सुस्त पड़े रहना, है ना। तो ये वर्ड जो सुस्ती है, जो आलस है, लिथार्जी है, उसके लिए वर्ड आता है नार्को-, नार्कोटिकॉस, वहीं से वर्ड बन गया narcotics. These are drugs, ये वो दवाएं हैं जो प्रोड्यूस, that produce analgesia. ये दवाएं एनाल्जेसिया, दर्द का निवारण करती हैं, pain relief. Narcosis, a state of sleep, नींद नहीं आएगी लेकिन ऐसा लगेगा नींद जैसी आ रही है। And addiction, psychological dependence on the drug, और एडिक्शन हो सकता है, मतलब ऐसा हो सकता है कि इस दवा के बगैर आपको बेचैनी हो जाए, ठीक है ना। They are also known as opioids, क्योंकि जो हमारे ओपियोइड्स होते हैं, ओपियम वगैरह, वहां से इनको कलेक्ट किया जाता है। एग्जाम्पल में क्या है, मॉर्फिन, कोडीन, ठीक है। तो ये एक narcotics का जनरल इंट्रो हो गया कि narcotics है क्या चीज, जो लोग भूल गए उनका रिवीजन हो जाएगा। साइकोट्रॉपिक सब्सटेंस क्या होते हैं, क्या डिफरेंस है दोनों में। The Greek word psycho means soul, psycho मतलब साउल, हमारी जो अंदर की आत्मा है, एंड ट्रोप मींस टर्निंग, आत्मा का चेंजमेंट, साउल, आत्मा बदल रही है, मतलब आप एक अच्छा इंसान है, अचानक से आप एक अजीब से होते जा रहे हैं, जैसे आपने देखा होगा आदमी जब ड्रिंक कर लेता है बदल जाता है आदमी एकदम से, तो साइको है ना, टर्निंग चेंज हो गया, तो उसका जो साउल चेंज हो जा रही है, उसका एक आदमी ही पर्सनैलिटी ही बदल गई, ऐसा लगता है उसमें कोई आत्मा घुस गई, ठीक है ना। That is any drug affect mind या माइंड अल्टरिंग, कोई भी दवा जो दिमाग को बदल दे, इंसान ही बदल जाता है खाने के बाद, ठीक है। These are substance that affect behaviour, mood, thoughts and perception. ये वो दवाएं हैं जो आपके बिहेवियर को, मूड को, आपके विचारों को और आपका परसेप्शन, आप किसी चीज को सामने कैसे परसीव कर रहे हैं उसको बदल सकता है। एग्जाम्पल क्या है, अल्कोहल, कैफीन और निकोटीन, है ना, ये सब इसके अंदर एग्जाम्पल में आते हैं। इसी को लेकर के एक वो भी बना हुआ है हमारे पास, एक्ट भी है, narcotic drugs and psychotropic substance act 1985, जिसको लॉ एंड एथिक्स में पढ़ोगे तुम लोग। The narcotics drug and psychotropic substances act 1985 commonly referred to as the NDPS act, है ना, narcotic drugs and psychotropic substance NDPS act भी कहते हैं इसको हम लोग। Is an act of parliament of India that prohibit, prohibit मतलब रोक देता है अ पर्सन को, किसी भी इंसान को, the production, manufacturing, cultivation, possession, sale, purchasing, transport, storage and consumption of any narcotic drug और साइकोट्रॉपिक सब्सटेंस। यानी किसी भी तरीके से कोई भी इंसान ना प्रोड्यूस करेगा, ना मैन्युफैक्चर करेगा, ना उगाएगा, ना पजेस, ना अपने पास रखता है, ना बेचेगा, ना परचेज करेगा, ना ट्रांसपोर्ट करेगा, ना स्टोर करेगा अपने पास, ना खाएगा ऑफ इस सब्सटेंस को, ठीक है। फिर क्या होगा, बिना लाइसेंस के, बिना प्रिस्क्रिप्शन के, बिना लाइसेंस के आप ना सेल कर सकते हो, ना रख सकते हो, बिना प्रिस्क्रिप्शन के आप इसको खा नहीं सकते हो, ठीक है ना। तो ये एक्ट के अंदर एक नॉर्मल सी बात है। अब बात कर लें जो हमारे सिलेबस का है, distribution of narcotics and psychotropic in hospital. कैसे होता है इसका डिस्ट्रीब्यूशन, तो देखो कॉमन है। अब यहाँ पे हम दोनों फार्मेसी लेके चलेंगे, मतलब हॉस्पिटल के अंदर हमने पढ़ा था in patient and out patient, दोनों के लिए हम यहाँ पे एक साथ ही कवर कर लेंगे। The physician prescribe the medicine, सबसे पहला जो डॉक्टर होगा वो प्रिस्क्राइब कर देगा अपने पर्चे पर कि हाँ इसको ये दवाई खानी है, on a triplicate prescription pad. Triplicate, तीन कॉपियां बनती हैं उसकी, ठीक है ना। एज पर एनडीपीएस एक्ट के हिसाब से जो आप दवाइयां प्रिस्क्राइब करोगे उसकी तीन कॉपियां बननी चाहिए, ठीक है ना, और वो फार्मेसी को भेज दी जाती हैं। अब फिर ये सारी डिटेल्स चेक की जाती हैं, वेरीफाई की जाती हैं। डेट ऑफ नारकोटिक प्रिस्क्रिप्शन, किस डेट में उसे प्रिस्क्राइब किया गया है, पेशेंट का नाम देखा जाएगा, address and contact detail of patient, अगर वो आउट पेशेंट है, डॉक्टर ने लिख दिया वो घर जाएगा तो उसका कॉन्टैक्ट डिटेल, और अगर वो इन पेशेंट है, एडमिट है बंदा, तो वार्ड नंबर और फ्लोर नंबर, किस वार्ड में है, किस फ्लोर में है, और नाम वगैरह तो रहेगा रहेगा इन पेशेंट के लिए। Name and quantity of drug, उस दवा का नाम और कितनी क्वांटिटी दी गई है। Frequency and route of administration, कितने अंतराल पे दी जानी है और उसका रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन क्या है, मतलब आईवी है, आईएम है, ओरल रूट है, कैसा है। Name of nurse administering the drug, कौन सी नर्स इन पेशेंट के केस में कौन सी नर्स वो दवा उसको दे रही है। Name and registration number of RMP, RMP मतलब रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर डॉक्टर, उसका नाम और रजिस्ट्रेशन नंबर भी मेंशन रहता है। प्रिस्क्राइबिंग द नारकोटिक मेडिसिन, जो नारकोटिक मेडिसिन को प्रिस्क्राइब कर रहे हैं उनका नाम और रजिस्ट्रेशन नंबर मेंशन रहेगा। सिग्नेचर रहेगा आरएमपी का प्रिस्क्राइबिंग द नारकोटिक मेडिसिन। तो बड़ा टेढ़ा काम है, इजीली नहीं अवेलेबल होती है ये, ठीक है ना। अब आफ्टर कंफर्मिंग ऑल डिटेल, ये सारी डिटेल कंफर्म होगी on the prescription, narcotics and narcotics are dispatched by the pharmacist, narcotic दे दी जाएगी फार्मासिस्ट के द्वारा to the patient for out patient. Out patient है तो, तो लेकर घर चला जाएगा। And to the staff nurse, doctor, RMO. RMO होते हैं रेजिडेंशियल मेडिकल ऑफिसर, जो हॉस्पिटल के अंदर ही मतलब एक तरह के उसके कर्मचारी होते हैं।
फॉर इन पेशेंट, अगर इन पेशेंट की बात है तो प्रिस्क्रिप्शन पे दवाई लिखी है वो पेशेंट को नहीं देगा, वो, वो या तो स्टाफ नर्स को दे देगा, डॉक्टर को दे देगा या आरएमओ को दे देगा। अब when the dosage form of narcotic is tablet, capsule, the number of unit dispatched, अगर डोजेस फॉर्म क्या है, नारकोटिक की टैबलेट या कैप्सूल है, तो जो यूनिट दी जा रही है, डिस्पैच की जा रही है, should be equal to the number of unit prescribed, उतनी ही होनी चाहिए जितनी डॉक्टर ने लिखी है, उससे कम या ज्यादा नहीं होनी चाहिए। क्लियर है? अब बिल इज जनरेटेड, फाइनली एक बिल जनरेट किया जाएगा फॉर द सेम, उसी प्रिस्क्रिप्शन के लिए, and entries of dispensing to be done in narcotic drug issue register, और वो सारी एंट्री नारकोटिक ड्रग रजिस्टर, एक अलग से रजिस्टर मेंटेन होता है फार्मेसी में, उसमें चढ़ा दी जाएँगी। One copy of prescription stamped with dispatched medicine with signature of dispensing pharmacist. एक प्रिस्क्रिप्शन, तीन कॉपियाँ थी, एक प्रिस्क्रिप्शन की कॉपी को स्टैंप लगा करके मेडिसिन डिस्पैच करके उसमें सिग्नेचर हो जाएगा फार्मासिस्ट का, दे दिया जाएगा पेशेंट को, ठीक है। और वो तो पेशेंट लेके चला गया आउट पेशेंट, और अगर पेशेंट एडमिट है to be kept in patient file, अगर इन पेशेंट है, पेशेंट हॉस्पिटल में एडमिट है तो उसकी फाइल में लगा दी जाएगी वाली प्रिस्क्रिप्शन की कॉपी, ठीक है। एम्प्टी शुड बी, अच्छा यहाँ पे होगा एम्प्टी, एम्प्टी मतलब जो एम्प्टी अपने रैपर्स हैं, वाइल्स हैं, कंटेनर है, should be return with patient sticker attach to it. जो एम्प्टी खाली बोतलें होती है अगर इंजेक्शन वगैरह की, तो उसको वापस रिटर्न करना है, पेशेंट का स्टिकर लगा देना है कि हाँ इस पेशेंट को दवा दी गई है। Documentation for returning the empty ampoule should be done in narcotic uses register. Narcotic use register भी होता है कि नारकोटिक यूज किया गया है, उस रजिस्टर में वो सारा डॉक्यूमेंटेशन रिकॉर्ड किया जाएगा कि ये ये दवा, इतनी इतनी दवा इसको दी गई है। Mentioning the pharmacist name to whom it was return, साथ साथ में किस फार्मासिस्ट को रिटर्न किया गया उसका नाम भी मेंशन रहता है, ठीक है। तो बहुत ही जटिल प्रक्रिया है एक। Any excess ampoule not utilise for patient, कोई भी एक्सेस एम्पूल जो अब पेशेंट के काम के लिए नहीं रह गए, जैसे कि मान लो दवा उसको बंद कर दी गई कि अब तुम्हें नहीं खाना, या इन केस उसकी डेथ हो जाती है ड्यूरिंग ट्रीटमेंट, तो वो जो एक्स्ट्रा सप्लाई चली गई है उसके पास, वहां पर टेबल पर रखी हुई है दवाइयां, वो उसके किसी काम की नहीं है, वो सारी वापस भेजी जाएँगी, sent back to the pharmacy with proper documentation. पूरा डॉक्यूमेंटेशन होगा कि ये दवाई बच गई है, इन डॉक्टर ने लिखी थी, वापस भेजी जाएँगी फार्मेसी में, ठीक है ना, उसको ऐसे ही हम छोड़ नहीं सकते हैं। अब बात समझते हैं, तो देखें जरा एक परफॉर्मा देख लें कि क्या होता है। डेट मेंशन रहती है, डेट सप्लाई रिसीव्ड और डेट सप्लाइड, ठीक है ना। रिसीव मतलब वापस जो आती है उसको रिसीविंग आ गई, ठीक है ना, और सप्लाई की गई उसकी date. Obtain name and address from whom received, किससे उसको पाया गया, क्वांटिटी रिसीव्ड, कितनी क्वांटिटी मिली, name and address of person, firm supplied, किस फर्म ने सप्लाई किया गया है, detail of authority to possess, prescriber, prescriber का नाम वगैरह, लाइसेंस जो डॉक्टर रहता है, ठीक है, पर्सन कलेक्टिंग द शेड्यूल टू कंट्रोल ड्रग, इनको हम कंट्रोल ड्रग भी बोल देते हैं क्योंकि कंट्रोल है इनके ऊपर, ठीक है। तो उस पर्सन का नाम हो जाएगा यहाँ पे। Was proof of identity requested, कई बार आइडेंटिटी प्रूफ की जरूरत पड़ती है, कई बार इतना खतरनाक नारकोटिक या साइकोट्रॉपिक्स होते हैं कि आप अपनी आइडेंटिटी दीजिए तब हम आपको दवा देंगे, ठीक है। अगर जरूरत है तो येस नो टिक करेंगे, आइडेंटिटी लगा देंगे। Was proof of identity of person collecting provided, जो उसको कलेक्ट कर रहा है, ठीक है, उसकी आइडेंटिटी की जरूरत है कि नहीं है, ये आइडेंटिटी है। Was proof of identity requested of patient of patient representative, patient की आइडेंटिटी या पेशेंट की तरफ से जो दवाई ले रहा है उसकी आइडेंटिटी, या identity of the person collecting the provided, hospital वगैरह में जो पर्सन कलेक्ट कर रहा है उसकी आइडेंटिटी हो जाएगी, क्वांटिटी कितनी सप्लाई की है, कोई, कोई बैलेंस वगैरह है। तो इस तरीके से एक पर्चा बनता है, अलग अलग होते हैं थोड़े से, ठीक है। तो इस तरह का एक पूरा रजिस्टर मेंटेन होता है, उसके अंदर सारी चीजें कलेक्ट, नोट की जाती हैं। अब स्टोरेज की बात कर लें, ये तो हो गया अपना किस तरह से डिस्ट्रीब्यूशन किया जाता है, डिस्ट्रीब्यूशन का तरीका, पूरी प्रोसेस यहाँ पे मेंशन होगी हमारे पास। किस तरह से इसको स्टोर किया जाएगा तो वो भी देख लें हम लोग। तो simple a separate licence is required by the hospital for procurement, एक अलग से लाइसेंस चाहिए होता है नारकोटिक के लिए, उसको प्रोक्योर करने के लिए, उससे मतलब खरीदने के लिए, लाने के लिए, स्टोर करने के लिए एंड डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए of narcotic and psychotropic drugs from the local excise department. Local excise department से narcotics के लिए अलग से ही लाइसेंस लेना पड़ता है। ड्रग स्टोरेज रूम, जो अपना ड्रग स्टोरेज रूम है जिसके अंदर ड्रग दवा स्टोर की जाएगी, उसके अंदर एडिक्वेट लाइटनिंग, लाइट पर्याप्त होनी चाहिए, ठीक है। टेम्परेचर ऑफ 25 डिग्री सेंटीग्रेड और बिलो, टेम्परेचर लगभग 25 डिग्री और उससे नीचे होना चाहिए। एडिक्वेट शेल्विंग, प्रॉपर शेल्फ होनी चाहिए जहां प्रॉपर दवाइयां रखी जाएं। टू रम कंटेनर, रम मतलब रिटर्न ऑफ अनवांटेड मेडिसिन, कोई अनवांटेड मेडिसिन जो वापस हो गया है उसके लिए अलग से कंटेनर होना चाहिए। Soap dispenser and paper towel holders, क्योंकि कई बार दवाइयां होती हैं, टूट फूट होती है, हाथों में लग जाती हैं, वो पेट के अंदर नहीं जानी चाहिए, तो उसके लिए वहां पर एक प्रॉपर सोप डिस्पेंसर, मतलब हाथ धुलने के लिए प्रॉपर जगह भी होनी चाहिए। क्लियर है। अब the narcotic and psychotropic drug must be stored in separate cupboard, उनको एक अलग अलमारी में रखना है, सभी दवाइयों के साथ मिक्सअप करके नहीं रखना है। With double lock and key, दो लॉक होंगे, दो ताले, ठीक है। The key of the lock should be kept in the hand of two different people, दो अलग अलग लोगों के हाथों में रहेगी दोनों की चाबी, ठीक है। Other than narcotic drugs no items are permitted to be stored in the narcotic drug cupboard. Narcotic drugs के अलावा उस अलमारी में कोई भी दूसरी दवा नहीं रखी जाएगी। Narcotic drugs and psychotropic substances must be procured and stored in such a manner so as to prevent their falling into the hands of unauthorised person. क्या रहा है, नारकोटिक ड्रग और साइकोट्रॉपिक सब्सटेंस को मस्ट प्रोक्यूर्ड एंड स्टोर्ड, उनको इस तरीके से प्राप्त करना है और स्टोर करना है, मतलब दवाइयां आ रही हैं बाहर से, खरीदी जा रही हैं और स्टोर की जा रही हैं, इस तरीके से करना है ये काम कि किसी भी अनऑथराइज्ड पर्सन के हाथ में ये दवाइयां ना चली जाएं, अदरवाइज मिसयूज हो सकता है। The storage area for the narcotic drugs and psychotropic substances may be open, storage area खुला हुआ हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, and assisted by specific pharmacist in charge of MDS, ठीक है, ओपन हो सकता है, वो जरूरी नहीं कि बिल्कुल बंद रखें, खुला हो सकता है। अब वहां पे एक फार्मासिस्ट इंचार्ज जो मेन ड्रग स्टोर का होता है वो पक्का वहां होना चाहिए, and nursing incharge for respective department, वो वहां पर पक्का होना चाहिए, ठीक है ना। तो ये इसका क्या है, स्टोरेज की प्रोसेस है। तो देख सकते हैं हम लोग नारकोटिक और साइकोट्रॉपिक्स का थोड़ा सा मामला अलग है क्योंकि ये दवाइयां थोड़ी सी खतरनाक होती हैं। ओके, छोटा सा लेक्चर था अपना, छोटू मोटू लेक्चर था ये। तो इस तरीके से अपने पास ये चैप्टर भी खत्म होता है, ये लेक्चर भी खत्म होता है। आसान सा चैप्टर था, एक बार पढ़ लेंगे, समझ लेंगे दिमाग में, काफी सारी बातें इसकी तुम लोग जानते ही हो पहले से। अगर कोई बच्चा कभी हॉस्पिटल में किसी वजह से गया है, आ, कोई उनके मतलब किसी वजह से गया हो, चाहे एडमिट हुआ हो या किसी रिश्तेदार को अटेंड करने गया हो, प्रोसेस उन्हें देखी हो, तो वही प्रोसेस है लगभग उसको मैच हो रही होंगी, उसी को वो याद करके लिख सकता है। फिर कह रहा हूं बेटा, कुछ चीजें ऐसी हैं जो बिल्कुल ऐसा नहीं है कि पढ़ के वही वर्ड टू वर्ड लिखना है। कोई प्रोसेस तुमको लगता है कि ये प्रोसेस तो वहां से मैच कर रही है तो वही लिखो, कोई दिक्कत नहीं है। जो आता है, जो दिमाग में सेट है, उसके नंबर ज़्यादा मिलेंगे, बजाय इसके कि रट के कुछ अलग सा नया लिखने की कोशिश करो। नया मतलब ये नहीं करना है, जो चीज़ें हमारी, आ, पढ़ी हुई चीज़ें और हमारी प्रैक्टिकल चीज़ें मैच करनी चाहिए, ठीक है ना। तो प्रैक्टिकल चीज़ याद होती है, लिख सकते हो। बात बाकी ये अपना ऐप है, इसको यूज़ कर सकते हो आप लोग, बहुत ईजिली इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है ना। काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाले इस ऐप से आपको, ठीक है। ये लेक्चर्स के डिस्क्रिप्शन में नोट्स आपको मिल ही रहे हैं, ये मेरा नंबर है, काफ़ी बच्चे कॉल करते हैं, काफ़ी अच्छा लगता है बच्चों की प्रॉब्लम को सॉल्व करके। आप भी कर सकते हैं अगर कोई प्रॉब्लम है तो, बेवजह मत करो, ठीक है। ओके, प्रॉब्लम है तो जरूर कॉल करो। बात बाकी ये अपना ऐप है और सबसे ज़रूरी चीज़ पढ़ना है और रिवाइज करना है। All the best.